देश में जिस राज्य में स्मार्ट सिटीज और अमृत सिटीज की सबसे ज्यादा संख्या है, वो प्रदेश का नाम है उत्तर प्रदेश। भाइयों और बहनों, मैं अभी 2 दिन पहले Maharashtra में मुंबई में ऐसी एक इन्वेस्टर समिट में गया था और Maharashtra की सरकार ने अपनी राज्य व्यवस्था को ट्रिलियन डॉलर economy में बदलने का लक्ष्य रखा है। मैं आज आपके बीच एक और विचार रख रहा हूं। क्या Maharashtra और उत्तर प्रदेश में इस बात की Competition शुरू हो सकती है क्या? दोनों में से कौन सा राज्य पहले ट्रिलियन डॉलर economy के लक्ष्य को प्राप्त कर सकता है? क्या उत्तर प्रदेश की सरकार देश के और दूसरे राज्यों के साथ अलग अलग स्तर पर स्पर्धा करे, Competition करे, और ये Competition जितना ज्यादा होगा उतना ही राज्य में निवेश भी बढ़ेगा, राज्य का विकास होगा, राज्य में रोजगार के नए अवसर बनेंगे। राज्य में इस तरह की healthy race, competitive cooperative federalism की भावना को भी और मजबूत करेगी। साथियों, UP की अर्थव्यवस्था में सूक्ष्म एवं लघु और मध्यम उद्योगों, जिन्हें हम लोग एमएसएमई के रूप में जानते हैं, इसका बहुत बड़ा योगदान है, बहुत बड़ा नेटवर्क है। एग्रीकल्चर के बाद एमएसएमई सेक्टर में ही रोजगार के सबसे ज्यादा अवसर बनते हैं। और मुझे बताया गया कि UP में करीब करीब 50 लाख एमएसएमई यूनिट है। इनमें काम करने वाले लाखों लोगों का ही परिश्रम जो UP की हस्तशिल्प, process food products, carpet, readymade garments, leather products के निर्यात में निरंतर अग्रणी रहा। देश के विभिन्न क्षेत्रों में ऐसे स्पेशल प्रोडक्ट्स हैं जो एमएसएमई सेक्टर की वजह से अपनी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पहचान बनाए हुए। रोजगार बनाने के नए अवसरों के लिए जो इस क्षेत्र में पहले से काम कर रहे हैं, उनकी आय बढ़ाने के लिए हमें नए सिरे से सोचने की आवश्यकता है। मुझे